कैसे हैँ आप सब हमें अफूटली फिट फाइन हेल्द यहाँ थो है मसाले काजो नमक पार है, यह काजू की falt wraps इसके लिए काजू वाले काजू मेरे बननंग बनाती C ःनरी से सब्सक्राइं नमकपार ंसलाएं क्लीकणि साहन को लहाँ है तो मैदा मैंने यहां पर ले ली है मैदा में अब सिर्फ एक दो चीज़े आड़ करेंगे जो है नमक और थोड़ी सी एजवाइन तो यह दो चीज़े आड़ करके उसके बाद हम वही सेंपल टेकनिक जैसे नमक पारे बनते हैं बिल्कुल सेम वही प्रोसीजर है उसी प्रोसी स laws प्रोसीज़े उसी में लगाएंगे जाओं और जाओं वैसी इस तोड़ा अच्छारं जाओं यान उखमें छाओंस Осब उसको हूद थेता है मौन हुँरे नहीं बनाने पानिक ऑस हेलम हूद लगा इस यद्दि आफमको बता दूंगी की कि पदा चलेगा दोरे पर तो मोयन अच्छे से लगा है या नहीं इसमें जो गी हमने एड़ किया है वह इसके पहचान यह है कि जब हम इसके मुठी बंद करेंगे ना तो यह हाथ लगाते ही बिखργेगा नहीं तो देखिए हाथ लगाते अईसे नहीं बिखργेगा यह सॉलिड बिलकुल इसी तरह से इखठा इखठा ही बिखरेगा इसकी यह पहचान होती है तो यह ध्यान रखना है कि ऐसा न हो मुट्थी बंध हो जाये लेकिन वहातब फिर से एकडम पाउडर जैसा विखर गया तो यह चीज नहीं जब यह अच्छे से मल जाएगा अच्छे से गुच जाएगा तो इसको हम गीले कपड़े से ढखके रख देंगे थोड़ी देर के लिए इसको रेस्ट देंगे कम से कम 15-20 मिनट बहुत जादा रेस्ट नहीं देना है 15-20 मिनट काफी है तो देखिए यह बिल्कुल रेडी हो गया है आप इसको रेस्ट देंगे हम तो यह चला आटा हमारा रेस्ट करने के लिए 15-20 मिनट जब तक यह रेस्ट करेगा तब तक मैं बाकी की काम फिनिश कर लूँगी तो पंदर-20 मिनट अब यहां यहां पर हो चुके हैं और देखिए बिल्कुल जैसे रोटी बेलते हैं बस थोड़ी मोटा हमें पतला नहीं बेलना तो जो रोटी की शेप दिनी है यह थोड़ा मोटा दिनी है क्योंकि यह जो काजु की कटिंग होगी यह इस तरह तो यहां पर इसी चीज का द्यान रखना है जो शेप कटे बिल्कुल काजू की तरह कटे तो इसे हाफ-फ सरकल लेना है हमें हमें इस धक्कन के आधे पार्ट से काटना है पूरा पार्ट नहीं काटना हमें राउंड नहीं बनाना हाफ काट करना है और एक दम दवाई होती है लिए दवाई की शिशी होती है जो बिल्कुल धार वाले होती हैं अगर प्लास्टिक के लेंगे तो उनसे सही से नहीं गटेंगे यह जो यह मैटल की होती है न तो इसको इस तरह से रखना है प्रेस करना है और बापस खीच लेना ते लिए कि हैं तो यह प्लेट में ऊचुके हैं इतने सारे रेडि और बाकी की कटीन चल रही है तो जब तक इतने रेडि हो गे हैं उसको साथषा तलना स्टाट करेंगे क्योंकि एक साट बन रहे हैं एक साटल यहां पर क्योंकि हमें बहुत ज़्यादा देर इसको रेस्ट नहीं कराना है साथ के साथ तलना है तो सबसे पहले एक डाल के हम चेक कर लेंगे तो यह अच्छे से हो रहे हैं और फ्लेम को हमें मीडियम ही रखना है शुरू से लेके अंड तक फ्लेम ही रहे की मीडियम में ही बनाना है ल्याग तो जैसा की मैंने अपको पहले भी हमेशा दिखाया कि जो सबसे पहला काजू ओसाला या कोई वह पहली चीज तलते हैं उसे हमेशा नीची जहां आग जल रही होती है तो एक अमनेुई रख दिया था अब यह साथ लोट में डालने है तूंसी एक ब hm ताकि ये चारों तरफ से अच्छे से सिख जाए वरना होगा क्या एक तरफ से जादा ब्राउन हो जाएंगे एक तरफ से हलके रह जाएंगे तो इन छोटी छोटी बातों का ध्यान रखे इसको बनाईएगा मीडियम फ्लेम पे ही बनाना है अगर आप अच्छे क्रिस्पी बनाना चाहते हैं तो ये बनेंगे एकतम खस्ता और बस इतना ही ब्राउन करना है इनको इससे जादा ब्राउन नहीं करना है और जैसे ही अब ये गरम गरम निकाले जाएंगे वैसे ही मैं आगे का स्टेप बता तो यहाँ पर हमने एक कटोरे में इसको निकाल लिया है अब इसमें आड़ करेंगे मसाला और यह मसाले में क्या क्या है मैं आपको बता देती हूँ इसमें है आमचूर एक चमच आमचूर आदी चमच काले मेर्ज और एक चमच काला नमक तो यह तीन चीजे हैं इसमें इन ती नमक जादा करते हैं जादा तीखा पसन्द करते हैं तो काली मिर्च को जादा एड्म कर सकते हैं कि तो जब हम मसाले गरम में स Sharecamad car और यह इस एपाद द्द्दे को यह hot इड्म में ऐड़ करेंगे अच्छे से उस पिस चिपक जाएंगे मसाले सारे काज्यों पे कि मसाला करकी डदी हो चुका है और एक तरफ спокой हो रहा है एक मसाला करने के लिए रखा है एक मसाले हो चुका है इसे में बाकि भी दौणा appeal और इसने जाए प्रवाइब करती जाओंगी साथ-साथ तो हैना बहुत ही असान और बहुत ही टेस्टी स्नाक तयार हो जाती है चाय के साथ खाना हो या बिल्कुल जब छोटी-मुटी बहुत ही भूक होती है तब कुछ खाने का मन करें क्रिस्पी सा घर में बना हुआ बहुत ही डिलीशिस टेस्टी सा स्नाक है तो इसको जरूर ट्राइ करिएगा जरूर बनाएगा बच्चों को भी बहुत पसंद आने वाला है डिफिनिटली और बड़े तो स्वात के साथ हुआ है